नमस्कार फ्रेंट्स, मैं हूँ आपका अपना, आपका अजीज, आपका कमल नंदलाल और मैं लेकर आया हूँ आप सभी के लिए हमारे यूट्यूब और फेस्बुक चैनल कुंडली टीवी का खास शो आपका राशी फद्द दोस्तों, इस शो के जरीए हर रोज मैं आपको आपके भविश, आपके फ्यूचर से जुड़ी सटीक जानकारी देनी की कोशिश करता हूँ आज किसकी किसमत का सितारा चंकेगा? क्या है आज का आपका लकी नंबर? क्या है आपका लकी कलर आज? आज किसका दिन बन जाएगा सुहाना और किसकी बात होगी पक्की? और भी बहुत कुछ है आज है तो आईए चलते हैं और शुरू करते हैं सिल्सला राशी फद्द का और सबसे पहले बात करेंगे मेश राशी? राशी नमबर एक, Aries मेश राशी वालों आज आपका दिन पहले से comparatively बहतर रहेगा पढ़िया रहेगा आज बच्चों के साथ जादा से जादा टाइम गुजारने का मौका मिलेगा आप बच्चों को लेकर बाहर कहीं घूमने भी जा सकते हैं आप स्टूडेंट्स को फॉरण में एजूकेशन के लिए आज अफसर भी मिल सकता है अपॉचुनिटीज मिल सकते हैं आपका किसी अच्छे इंस्टिट्यूट में दाखिला भी हो सकता है आज किसी सगे संबंदी से कुछ वैचारिक मतभीत भी हो सकते हैं आपको अपनी भाशा पर अपनी वानी पर थोड़ा कंट्रोल रखने की ज़रूत है आज आपका दामपत्त जीवन आपकी मेरिक लाइफ खुशियों से भरी है पार्टनर के साथ कहीं ठंडी जगे घूमने जाने का अफसर की दिलेगा दुर्गा माता को प्रसाद में पल्चड़ाएं मनो कामना क की पूरती होगी आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नंबर है नहीं बात करता है राशी नंबर दो व्रिश यानि टॉरस की व्रिश्राक्षी वालों आज का दिन महमान नवाजी का दिन है महमान आपके घर दस्तक देना है फ्रेंड्स के प्रती आपके मन में प्यार और स्नेहे का भावना रहेगा आज आप महमानों के साथ बाहर घूमने भी जा सकते हैं उन्हें बाहर डिनर भी कराने लिखके जा सकते हैं साथ बसात उनके साथ शॉपिंग भी कर सकते हैं आपके मन में थोड़ी बिचैनी भी रह सकती है आज आज आर्टिस्टिक फ ग्रीन रहेगा आपके लिए लखी कलर और सरें रहेगा लखी नुमबर बात करते हैं राशी नमबर तीन मिथुन यानि जमनाई मिथुन राशी वालों आज का दिन बहतरीन रहने वाला है बिजनिस में इंक्रिमेंट के लिए आज आप अपने दिमाग को भी उपियोग में ल आएंगे जुस कारगार साबित होंगे की हुए काम का आज पूरा रिजल्ट भी आपको मिलने वाला है सांजेदारी करना आज आपके लिए प्रॉफिटेबल भी रह सकता है जमीन से जुड़ा कोई बड़ा मामला आज सुलज भी सकता है आज ओफिस में नहीं पहल करने के के लिए दिन बहुत अच्छा है लाव होनी की संभावना बने रहें के करियर में आज कुछ बदलाव होने वाला है जिससे मान सम्मान में बढ़ोतरी हो सकती है ग्लू है आज के लिए आपका लगी कलर और फाइप है लगी नंबर बात करेंगे राशी नंबर चार करक यानि राज्य में पोजिशन भी मजबूत होगी आपको अपनी मदर से कोई किफ्ट भी मिल सकता है इस राशी के स्टूडेंट्स का पढ़ाई में मन लगेगा आज आपकी हेल्थ भी बहुत अच्छे बनी रहेगी बैंक बैलेंस भी बड़ेगा दोस्तों से रिलेशन्स अच्छ बनेगे दिकतों का तेजी से मुकाबला करने की जो आप में शंता है आपको खास पैचांद राएगी वह शंता है किसी ब्रहमन को भुजन कराने से परिवार में सुक्षा निपनी रहेगी पिंक रहेगा आज के लिए आपका लखी कलर और टू रहेगा लखी में बात करते ह पांचवे राशी सिंग यानि लियो की सिंग राशी वालों आज नया वहन घर ला सकते हैं आप जिससे आपको बच्चों के चेरे पर खुशी दिखाई देगा और पूरे परिवार में खुशी का माहौल रखेगा बड़े भाई से आर्थिक मदद मिलेगी इस राशी के दिन बढ़िया है बुजर्गों का आशिरवाद मिलेगा आज अपने गुस्से पर आपको कंट्रोल रखना है आज का दिन आपकी सभी जरूरतों को पूरा करने वाला भी रहेगा आज किसी को उधार दिया वा धन वापिस मिलेगा सूरे देवता को जल चड़ाएं धने ला वरगों कन्या राशिवालों आज का दिन आपके लिए गुड रहेगा आपके काम में आपको कॉन्फिडेंस जलकेगा आज आप दूसनों को अपनी बातों से अपनी और आकर शित करेंगें कोई रुकावा काम अपनों की मदद से पूरा भी हो सकता है इस राशी के लोगी परिक्षा से सम्मंद कोई शुब समाचार में आज जिसे सुनकर आपके चेहरे खुल उठेंगे विवाहत जितने लोग हैं आज पाटन की बात मानेंगे तो रिष्टों में मिठास बनेंगे विरोधी पक्ष आज आपसे दूरिया बनाता रखेगा बस आज भगवा बात करते हैं सातवी राशी तुला की नहीं कि लिवरा तुला राशी वालों आज आप दूर स्थान की ट्रविल पर जाने के कोशिश करेंगे और जा सकते हैं आज आज आपके भाई को सुख मिलने वाला है धर्म कर्म में मन लगेगा आपका भगवान में अस्थापी आज पेस ड्राइविंग अवार्ड करना चाहिए आपको आज आपको प्रॉपटी का कोई बहुत अच्छा ओफर मिल सकता है लाइफ पार्टनर का पूरा सपोर्ट आपके साथ में बना रहेगा आज आप स्ट्रेस अवार्ड करें आज सफलता आपके कदम चुने की माता प बात करते हैं आठवी राशी व्रिश्चिक यानि की स्कॉर्पियों की व्रिश्चिक राशी वालों परोपकार से दान करने से आपको और ज्यादा प्रॉफिट होगा तो आप इसी स्कूल में दान करने से आपको बहुत अच्छे प्रॉफिट्स मिलेंगे शेर मार्केट मे पैसा लगाने के लिए आज का दिन अच्छा नहीं है, भैतर है, सोच समझ कर ही इंवेस्टमेंट करें। भाई भेनों के साथ में किया गया काम सक्सेस्फुल रहेगा। किसी दूसरी कंपनी से आज आपको और अच्छे जाड़ा उफर मिल सकते हैं। आज अपनी खुशियों और अपनी महपकांशाओं को पूरा करने के लिए कड़ी महनत करने पड़ेगी आपको। सरकारी दफ्तरों में फसा हुआ जो काम है फसे के काम, उन में थोड़ा और समय लग सकता है, वो अभी और स्टफ रहेंगे। किसी सरकारी या धिकारी के सहयोग से आपका काम कुछ आगे बढ़ सकता है। ब्लैक रहेगा आज के लिए आपका लखी कलर और नाइन रहेगा लखी नुपा। बात करेंगे नवी राशी धनू यानि सजटेरियस की। दनू राशी वालों आज किसमत आपके पूरा पक्ष में कारोबार में आ रही प्रॉब्लम्स जो हैं आज वो खतम हो सकती हैं। धनू आपके नई रास्ते नज़र आएंगे आपको। अगर आज घर में किसी पार्टी का आप और गन कर रहे हैं। तो सभी को दावद लें। महफिल में आज किसी ऐसे विक्ति से आपकी मुलाकात होगी। जो आपको बिजनस में काफी फाइदा पहुचाएगा। आज दूसरों से बात करते समय मीथी भाषा का प्रियुक परें। लोग आपसे काफी इंप्रेस होंगे। इस राशी के बिजनस में को आज अचानक बड़ा प्रॉफिट हो सकता है। माता लक्ष्मी और गनपती की हूजा करें धन की बरसात होने वाली है आपके लिए। और आज के लिए आपका जो लखी कलर रहेगा वो रहेगा ब्राउन और लखी नंबर रहेगा सेवन। फ्री और रिलाक्स फी करेंगे। आपका स्वभाव बिलकोल केर फ्री रहेगा आज। आप सुनेंगे सबकी लेकिन करेंगे अपने मन की। आज आप बहुत ही रोमेंटिक मोड में रहेंगे। अपने दोस्तों के साथ शॉपिंग पर भी जा सकते हैं आप। आपके सोर्सस ऑफ इंकम जतने भी हैं उनमें वढ़ोत्री हो भी है। और हेल्थ भी ठीक रहेगे आपकी। जॉब में आज प्रमोशन होने के असार है। आज किसी पुराने फ्रेंड से मुलाकात भी हो सकती है। अचानक कहीं से ठेर सारा धन भी दो सकता है। वाइट रहेगा आज के लिए आपका लखी कलर और फाइफ रहेगा लखी नमें। बात करते हैं यारवी राशी कुम्ब यानि अकवरियस की। कुम्ब राशी वालों आज आपका दिन संघर्शों से बढ़ा रह सकता है। का दिन ठीक है। इससे आप पर अचानक आने वाला जो दबाव है जो प्रेशर है उसमें कुछ कमी आएगी। आज किसी पर बहुत जल्दी भरोसा करने से आपको बचना होगा। किसी को अपनी परस्नल प्रॉब्लम्स या परस्नल बातों में सम्मेलित ना करें उसे शामिल ना करें। आज आपका स्वास्त में कुछ पहले से जरूर सुधार आएगा। शाम के समय कहीं आज आज आप शॉपिंग पर भी जाने का प्लान मना सकते हैं। आज किसी प्रहमन को भोजन कराएं और दक्षना दें। सभी बाद आएं तुम रोगनी। ग्रे रहेगा आपके लिए लखी कलर और थ्री रहेगा लखी नंबर। बात करते हैं। बारवी राशी मीन की यानि पाइसस। मीन राशी वालों आज का दिन आपके फैमिली के लिए अच्छे रिजर्स लेकर आया है। आज पुराने रिलेशन्शिप से आपको बहुत स्पेशल प्रॉफिट होने वाला है। वर्प्लेस पर थोड़ी हीचातानी ज़रूर हो सकती है। आज कोड के मामलात में संभल कर कुई भी कदम उठाएं। उससे आपका नुकसान हो सकता है जल्दबादीना। बिजनेस के सिल्सले में आप फॉरें ट्रेविल प्लान कर सकते हैं। पैसों के मामले में दोस्तों से आपको हेल्पी मिल सकती है। किसी को प्रपोस अगर आप करना चाते हैं तो कर दें आज। आज दिन अच्छा है। नेवी ब्लू रहेगा आपके लिए लखी कलर और वन रहेगा लखी में। तो मित्रों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी आपका भविश्य बताने के लिए आपकी राशी का भविश्य बताने के लिए तब तक अपने मित्र, अपने सखा, अपने फ्रेंड कमलन निलाल को इजाज़त दीजे इस उमीद के साथ कि आपका आने वाला दिन शुब हो, बहतर हो और इसके का हल आपको नहीं मिल पा रहा है, तो आप मुझे जो वीडियो देख रहे हैं, उसके नीचे जो comment box है, उसमें अपनी problem लिखें, अपनी परिशानी लिखें और साथ-साथ अपनी birth details लिखें, इसके साथ-साथ अपना contact number लिखना ना भूलें, हम आपका question और आपकी problem लाइव में सम्मिलित करेंगे, जो हम समय समय पर live करते रहते हैं, और हम आपको खुद भी call करेंगे, और सबसे खास और जरूरी बात, हमारा YouTube चैनल और हमारा Facebook पेज, like और subscribe, और share करना ना भूलें, तो friends, नमस्कार. झाल